शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें झालें वीडियोज के लिए सासुदाय मुटक के लिए। कर दो तो कर दो फजय को कर दो बाद चाक तो भॉड़ी का सुझार कैस काक। गुल, िवैमे, काया हो फ। कॉम एन नवस्ते प्रोफेसर साहब आओ खना आओ आओ आज भेर जल्दी कौने जाना है जी वो दारजलिंग से कोई जवाब आया है हाँ आज सवेरे की डाक से आया है क्या लिखा है वो ट्विशन वाली नौकरी मिलेगी न मुझे अब उसकाम के लिए उन्हें किसी पूढ़े प्रोफेसर की जरूरत है नौजवान की नहीं ची लेकिन उन्हें मरी जवाने पर क्या इतराज है सीता देवी का यह खत सुनो तो समझ आओगे लिखती है आपने मिस्टर खना के बारे में जो कुछ लिखा है सारी बाते मुझे पसंद है फिर भी एक बात आपने नहीं लिखी जो हमारे लिए बहुत जरूरी है अगर मिस्टर खना की उमर पचास के ऊपर है तो आप उन्हें फोरन हमारे हाँ ट्यूशन पर भेज़ीजी लेकिन अगर वो पचास से कम है तो हर्गेज ना भेजी मिस सुना, क्या सर्पिरी औरत है कुछ समझ भी नहीं आता प्रफेसर साहब अब मैं क्या करूँ ना जाने कितने जग नौकरी की कोशिश कर चुक हूँ मैं लेकिन कहीं भी ना मिले ये एक आखरी मिती सो ये भी जी चाते है ये में की डिक्री फाड़ के फेक दूँ जानते हो गुसा करने के लिए बहतर रगों पर जो डालना पड़ता है लेकिन मुस्कराने के लिए सिर्फ ग्यारा पर सु वाई वेस्ट एनरजी बैठो, मैं तुम्हा लिए चाय मंगवाता हूँ जी नहीं प्रफेसर साहब, शुक्रिया अब मैं चलू मैंने चार साल सिर्फ तुम्हें पढ़ाया ही नहीं बलके हमेशे अपने बहुत करीब समझा है देखो, शर्माना नहीं अगर पैसों मैसों किसी दो जी नहीं बिलकुल नहीं आप मुझे इतना करीब समझते हैं यही मेरे लिए बहुत नमस्ते प्रफेसर साम पितम भाया, पिछली बार तो तुम अपना पॉंटन पें गिरवी रखकर पांच रुपह ले गए थी आप क्या लाए हो इस बार कुछ नहीं लायता तुम्हें रोकड़ा देने से मुझे इंकार नहीं फिर भी हमारे धंदे के कुछ नेम होते हैं भाया तुम्हारे पास नौकरी होती तो सौ दो सो यू दे देता मगर इस बेकारी में तुम मेरी रखम लोटा सकोगे ये खातरी कैसे हो मुझे माफ कर ना कागा तुकलिफ दे आपको कोई बात नहीं भी या कोई बात नहीं प्रिता प्रिता मा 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 आज कैसी अपने लाडले की दूला रही है अरे मा तुझे बुखा रहे क्या नहीं रहे चुले के सामने से उठकर आ रही हूं न इसलिए अच्छा ये बता तुसके पास गया था अरे वही तेरे कालेज का दोस्त जो दो तिन मिलों का मालिक बन गया है अब दीपक हाँ हाँ दीपक हाँ गया था मा वहाँ कुछ बड़ी गप्पें हुई खूब हाँसी मजाग चला याने वह भी तुझे कोई नोकरी नहीं दे सका दोस्त को दोस्त रखना चाहता है मा नोकर नहीं वापस में प्रोफेसर साब के यहां भी गया था अरे हाँ उन्होंने भी तेरे नोकरी के लिए किसी को लिखा था न उहां से जवाब आया कोई आया मा उन्हें मेरी सब बातें पसंद आई लेकिन मेरा जवान होना पसंद नहीं सर्फ किसी बुड़े को नोकरी दिना चाहती फिकर ना कर बेटा आज नहीं तो कल आखिर कब तक नोकरी न मिलेगी तुझे चल खाना खाले चल मा चल तुने खाया मा बहुत खाया बेटा पडोसन के बेटे का मुणन था वो धेर सारे लड़ू दे गई थी बहुत भूख लगी थी मुझे मान तो सब के सब खा गई क्यों जहां साय देती है मा तेरे घर में लड़ू आते और तु अपने बेटे क्लीना रखते चल चल मा चल खा मैंने कहा ना मुझे भूख नहीं चल तो खाले मा पेट में जगह हो तो खाऊ ना आज प्रफेसर साब में मेरी खुब आभागत की रसकुले चम-चम सेव गाखिया खुब डटा के आ रहा हूं मा सच मैं नहीं मानती मा मैं तेरे जिसे जूड़ थोड़ी बालता हूं साथ बालता हूं बिलकुल देख पेट भराओ मेरा सॉरी मा मुझ कोल मा क्या हुआ मा क्या हुआ मा मत्यच मुझसे भाहने कती रही है मा इस मत्यों बुपार है मा क्या हुआ मा मुझ के मा मा मुझ की मा मुझ नदा मुझ के मा को ख़याल लगो मैं डॉक्टर को लेगर आता हूँ प्रोफेसर साब खान खन्ना, क्या बात है तुम बहुत परिशान नजर आते हो मेरी माँ बहुत बीमार है प्रोफेसर साब बेहोश पड़ी है बेहोश? तो तो डॉक्टर वगरा डॉक्टर के लिए मेरे पास तो भले मानस, पहले क्यों न बताया तुमने मुझे यह लो, डॉक्टर घर ले जाओ आपका शुक्रिया ओ जाओ, डॉक्टर घर ले जाओ देखो, देखो, देखो यह सीतादीव को खत लिखती है मैंने इसे फुर्षत में बढ़कर फॉरल पोस्ट कर देना जाओ, जाओ, जाओ Mr. Khanna, मेरा ख्याल है आपकी माँ को टीवी हुए टीवी? हाँ नहीं, डॉक्टर साहँ ऐसा कैसे हो सकता है? आप पर से देखिए अचानक टीवी कैसे हो सकता है? अचानक नहीं हुआ वो शायद अभी तक अपनी तख्रीफ आपसे चुपाती रही है इसलिए मर्स काफी बढ़ चुका है डॉक्टर साहँ मेरी माँ को बचा लीजी मैं आपके हाथों बच जाओंगा इस दुनिय में माँ के सवा मेरा और कोई नहीं किसी भी तरह बचा लीजी, डॉक्टर साहँ आप इतना परेशान नहों वो अच्छी हो सकती है आप उने किसी अच्छे से सनिटोरियों में बच्वा देजी सनिटोरियों में? लेकिन कैसे बच्वाँ, कैसे बच्वाँ में डॉक्टर साहँ मैं बिल्कुल बैकार हूँ अजकर I am very sorry Mr. Khanna लेकिन मैंने आप से कहा है कि मर्स काफी बढ़ चुका है और फिर उनका इस घर में जड़ा दे रहना अच्छा भी नहीं है अगर आप अपनी मा की जिन्दगी चाहते हैं तो उनको किसी सनिटोरियों में ले जाना बहुत जुरूरी है मा की जिन्दगी? हाँ, जितनी जल्दी हो सके, सनिटोरियों में ले जाइए उन यह थेंक यू दोक्तोर ने क्या कहा बेटा? दोक्तोर ने अगर आप अपनी मा की जिंदरी चाहते हैं, तो उनको किसी सनीटोरियों में ले जाना बहुत जुरूवी है तुम्हें रोकला देने से मुझे कोई इंकार्ण नहीं, तुम्हारे पास नोफी होती है तु सो दो सो यह भेज़ी है I am very sorry, खना, उन्हें एक बुरे परफेसर की जुद है, ना जवान की नहीं उन्हें जवान की नहीं, बुड़े आदमी के जुरूर थे, बुड़े आदमी के जुरूर थे झाल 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 कि झाल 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 कर दो हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है प्यार की दोर से बंध जाएगा हमरे गाउं कोई आएगा हमरे गाउं कोई आएगा प्यार की दोर से बंद जाएगा हमरे गाओं कोई आएगा इस दिन फड़के भर जैसे काली काली अखिया घिल्मिन पूझे धेद जिया का चंचल मंचल सक्थिया गर्डर जाऊं लाज की मारी बोलना पाऊं बतिया रंग रंगिला मौसम लाया आज पिवु की पतिया वो हमसे चुरी चुरी आप मिलाएगा हमरे गाओं कोई आएगा प्यार की रोर से बंद जाएगा हमरे गाओं कोई आएगा आएगा हमरे गाओं कोई आएगा प्यार की रोर से बंद जाएगा हमरे गाओं कोई आएगा जब जब देखूं दरपन दिल का आये नजर एक छेला थुन थुम थुम के चाल नशिली लागे दिल नल बेला हर दम मेरा दिल धड़का ए मस मिलन के बेला कलचिन देखूं मुड मुड देखूं पितम रूप नशिला वो आखे सोया सोया भाग जगाएगा हमरे गाओं कोई आएगा प्यार की ढोड से बंद जाएगा हमरे गाओं कोई आएगा दिन का सूरज रात का चंदा राहों का उजियारा होई होई हमरे नेन पिछाया बिन देखा मतवारा राम ही जाने कैसा होगा सपना जिसका प्यारा हाईरी जिसकी आस्ते हम पर प्यार का जादू डारा वो हमरे मिती मिती नींद चुराएगा हमरे गाओं कोई आएगा जार की ढोड से बंद जाएगा हमरे गाओं कोई आएगा हमरे गाओं कोई आएगा चार की दोर से बंद जाएगा हमरे गाओं कोई आएगा हमरे गाओं कोई जाएगा जिता आएगई जली जली हमरे अएगा हमरे जाएगगा हमरे बंद असम्रवा नमस्ते नमस्ते नीना जी आंटी जी ये मर्द यहां कैसे आया मर्द जी है मैं पूछती हूँ मेरी गयर हादरी में मर्द इस खर में कैसे आया मुझे पता नहीं आंटी मैं तो अपने कमरे में लिखाई पढ़ाई कर रही थी जी मैं अभी अभी यहां आया हूँ मैं प्रोफेसर खना हूँ ओ आपने मुझे यहां टूशन के लिए बाई ठेले जी बाल तो थोड़े वह सफेद है लेकिन जहेरे पे कोई खाद जुरिया नहीं जी बात यह है कि मैं योग का माहर हूँ सारे के सारे आसन बस यू कर लेता हूँ तो योग विद्धा भी जानते हैं आप जी बिलकुल किस योगी राज से सीखी है योगी राज से जी नहीं सिर्फ किताबों से सीखी है बहुत पुराने पुराने शास्त्रों से पुराने शास्त्रों से लेकिन वो तो सब संस्कृत में होते हैं होते हैं बिलकुल होते हैं यानि कि आप संस्कुद में जानते हैं? जी बिलकुल, बिलकुल बहुत अच्छे तुम लोगों के लिए अब मुझे पंडित ढूनने की जरूरत में नीना, प्रोफेसर साहब को उनकी कॉटेज में पहुंचा दा आप आराम कीजी तो आप संस्कुद पढ़ाएंगे हमें संस्कुद? संस्कुद? जी हाँ, आंटी संस्कुद लादना चाहती है हम पे, आपके जरिए हरे ओ, शान्तम पापम, शान्तम पापम बालिके, मेरी कुट्या की और प्रस्थान करे इस वे प्लीज अपने कौंसी है? चलिए, पता चल जाएगा ये रही आपकी कॉटेज ठाट से अंदर जाएए बिस्ता, फर्नीचर, सब कुछ मौजूद है आपके लिए अंदर थैरिए क्या हुआ ये नहीं, वो है आपकी कॉटेज लेकर आप में तो कहा था कि ये है मेरा कॉटेज जिया, कहा था अजीब लड़की है कभी ये कॉटेज बताती है, कभी वो कॉटेज बताती है जाए जाए ठाट से अंदर जाए थैंक्यू ताटा स्वार जाए बाल बाल बचा कमवक्त ने गलत कॉटेज में भेग या था क्या बैर हो सकता नुश्या उसका? क्या आगे रखले जाए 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 पर मैंने से पहने कभी ने देखा तुम फजर शक करो मुझपे हाँ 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 फदूल शक करता हूँ हमेशे मुझे छोटे कदगाता ना दिया करती थी बेशर्म, बेहया, ना लाया, पत्तमीज आज देख़न तरे पुधे उठको किम्बे अपने बाहरा करता अनुमादी दर्वादे बन करता अनुमादी फिर यहाँ पर यह दर्वादे खिर किया तुम सब जाओ यहां से सुना नहीं जाओ जी मैं भी तुम ठरो लाहाँ दीदी आंची को चिरत निसमा रहा थाँ समझो, दाव चल गया पॉंगा पंडित की छुटती और सैंस्क्रिप गॉर हम मुझे नौजवानों के चाल चलन पर भरोसा नहीं इसी लिए मैंने आपको यहां बुलाया था जी बिलकुल बिलकुल लेकिन इस वह आपको भी अपने चाल चलन का यकिन दिलाना होगा मुझे समझे आप जी बिलकुल तो जवाब दीजिए आप इस cottage में कैसे आए? मैंने आप से कहा ना कि दूसरे cottage के bathroom में कोई था नामुम्किन मैंने अपनी आखों से देखा कि कोई वहाँ पर मैं कहती हूँ नामुम्किन मेरे हुकम के बिना वहाँ कोई कदम नहीं धर सकता शायद ना धरा हो कदम मैंने तो सिर्फ हाथ ही देखा था उसका तो पूरी तरह हिजाज परताल क्यों नहीं की? जहां क्यों चलियाए? यह यूं के वो हाथ जनाना था और और क्या? यानि सिर्फ हाथ ही हाथ था हाथ पर दर्जी की निशानी तक नहीं क्या? उस तरह काहा तो उस कौटेज में कैसे दाखिल हूँ? बहुत ही खतरनाक हाथ था देवी जी इसलिए मैं सरपट भागा वहां से सनाना हाथ से दूर रहने की आदत है मुझे सच मुझे? जी बिलकुल बिलकुल दरसल मुझे औरत जात से ही नफरत है इसलिए मैं अब तक कवा रहा हूँ हम अपने कौटेज में जाओ जी और फिर कभी इस तरफ ना आना जी हनुमान सिंग कल सुबा साड़े स्शे बजे इने मेरे पास ले आना कल आपको सब काम समझा दिये जाएंगी जी बिलकुल बिलकुल तो और जात से ही नफरत है आपको जी पहलवान जी और जात से ही नफरत है इसलिए मैं एक्षी के दवादे बन हो रहे थी यह मैं तुम्हे कल समझाओंगा पहलवान जी जाए नमस्ते चालिस सेकंड लेट हो प्रोफेसर जी मैं मैं जब खुद तुम वक्त के पावन नहीं तो बच्चों को क्या खाक सिखाएंगे जी मैं आएंदा जल्दी आजाया करूँगा इस घर में तुम्हारी क्या क्या जम्मेदारियां है साफ साफ सुन लो दो छोटे बच्चे ही स्कूल में उन पर कड़ी निगरानी नहीं रखी जा सकती इसलिए उनने घर पर ही पढ़ाओगे दो छोटे बच्चों को जी हाँ पूरे आर सो रोपर तनख्वा दे रही हुएं आपको जी हाँ बिलकुल तो जाइए बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दीजिए हनमान सिंगारी और सुनिये शाम को मुझे लोटने में शायद देर हो जाए लेकिन ये लड़कियां तब तक कालेज से लोट चुके होंगी तब उन्हें संस्कृत पढ़ाई संस्कृत पूरे आठ सो रोपर तनख्वा दे रही हुएं आपको जी हाँ, बिलकुल, बिलकुल संस्कृत जी हाँ ओफो, कम दीदी, लेट्स को सुनिये, सुनिये आप लोगोंने कल जान बूज कर क्यों शरारत की मेरे साथ क्या बैर है आपको मुझ से आंटी आपको कुछ होकम दे गई है जी हाँ, जाता हूँ जाता हूँ, देखिए मैं यहाँ नौकरी करने आया हूँ किसी से बायर करने नहीं आया हूँ सिर्फ हिल मिलके रहना चाता हूँ आप लोगों के साथ हमसे किस तरह से हिल मिलके रहना चाते हैं आप? संस्कृत पढ़ा के? जी, वो तो पढ़ानी होगी आपकी आंटी का हुकम जो ठैरा दीदी, यह हमसे हिल मिलके रहना चाते हैं खुकम के गुलाम है ना आप जाए आंटी का हुकम पूरा कीजिए कम अच्छा क्या नाम है तुम्हारा? बंटी बंटी और तुम्हारा क्या नाम है? तुनू तुनू मुझे यहां क्यों बुलाया गया है? जानते हो तु? हमें पीटने के लिए पीटने के लिए? किसने कहा ये? बड़ी दीदी ने बड़ी दीदी कहती है के पॉंगा पंडित अंटी से भी ज्यादा पीटेंगे पॉंगा पंडित? हाँ, वो आपको कहती है पॉंगा पंडित बिलकुर जूट बोलती है तुम्हारी दीदी मैं मैं तुम लोगों को कभी नहीं पीटूँगा कभी नहीं पीटेंगे कभी नहीं पीटूँगा बेटा कभी नहीं चलो चलो अपनी किताबे लाओ देखे तुम लोग क्या क्या सीखे अभी तक पोंगा पंड़त चली घर बोई, I got it आप संसु की किताबे रखते हैं जी, पूंस चाहिए, बारबाद, जय देर, खाली दाज कोई छोटे दाज की किताब चाहिए, देर से संसु सिखी जा सके अच्छा, बाल संस करता हूँ यह बाल संस करता हूँ यह दी जी, कीमत एक उप्या यह, ठैक्यो यहां नहीं अच्छे टेलर की दुकान दी जी हां एक दो दुकान छोड़कर के A1 टेलर एक पर चेंच A1 टेलर यह था सूर्यका किरन विक्षमूलम, विक्षकामूल विक्षमूलम, विक्षकामूल आप्टी की आनी का टैप हो गया अगर पॉंगा पंडिता शामिल हुआ तो तो उल्डे हमारी मुसीबत हो जाएगी पॉंगा पंडित के लिए ही तो सारा प्रोग्राम बनाया है किसी ना किसी तरह उसे शामिल करना ही पड़ेगा तुम पूरी कोशिश करना हो अच्छा बाले काओ वहां क्या कर रही हो जल्दी से इधर आओ आगा है प्रोफेसर साहब हम आगए बैठो कहिए क्या हुकम है आज बड़े मीठे ढंक से बात कर रही हो क्या बात है आपने कहा था ना कि आप हमके हिल मिलके रहना चाहते है दिलो जान से चाहता हूँ बाली के, दिलो जान से. प्रोफेसर साहब, इस वक्स सैस्ट्रिक पढ़ने का मूड नहीं है. यानि के मुझे नौकरी से निकलवाने का मूड है तुम लोगों का? नहीं नहीं प्रोफेसर साहब, आंटी की आने में तो भी बड़ी देर है, तब तक संस्क्रित का मूड बन जाएगा. और अगर मूड नहीं बना तो? आंटी की तरह आप भी शक की दिमाग के हैं, आपसे हमारी कभी नहीं पटेगी. कैसे रूखे किसम की इंसान होते हैं ये बुड़े? ये बुड़ा बड़े चटपटे किसम का इंसान है बाली के, यकीन करो. हाँ यकीन करें, संस्कृत के सिवाए आपको कुछ सूचता ही नहीं. आपकी जिन्दा दिली की उमर? बिलकुल नहीं. तो क्या जवान है या? शकल से ना सही, लेकिन दिल से जरूर हूँ. जिन्दा दिली का तालक दिल से होता है, उमर से नहीं, नहीं. अच्छा, तो अभी पता चल जाएगा कि उमर ही से जिन्दा दिली है, बुड़े क्या, खाक जिया करते हैं? ये उमर है क्यार गिले, ये नजर है क्या नुशले, प्यार में खोए खोए में, अमरा रूम रूम देते, अमरा ही दमना आपक जिन्दा दिली हूँ. हाए हम पर्त जवानी, और दुनिया भी दिवानी, किसके हम भी थे दिल्दार कोई करता था, हमसे प्यार हमारा भी दमना था, हाए हम पर्त जवानी. ये मत्वाली चंचल आखे, देखे सपने बागल आखे, गुजरा बच्पन चाई बहरे, गुजरा बच्पन चाई बहरे, चार हुए मसताने. ये उमर है, क्या रंगेले, ये नदर है, क्या रशेले, प्यार में कोई कोई ने, हमारा रूं रूं के चंच, हमारा ही जमना है, ये उमर है, क्या रंगेले. जम है जब तत जीवन अपना अरे जान है जब तत सब कुछ अपना दिल की बाते सुन लो अपको आखों की दुवानियो हाए हम फर्त जवानी और दुनिया थी दिवानी किसके हम भी थे दिलतार कोई करता था हमसे प्यार हमारा भी बमाना था हाए हम फर्त जवानी बीवन क्या है हसते रहना मन मौ जोले बैते रहना चुपके बैठो माने नहां चुपके बैठो माने नहां पते मों पुरानी यह उमर है क्या रंगेले यह नजर है क्या नशिले प्यार में खोई खोई नन हमारा रूम रूम पेचन हमारा ही जमना है यह उमर है क्या रंगेले हमने माना हम पेखिजा है फिर तो अपना फिर भी जवा है अहां बुडे मू ना देखो दिल को देखो मू ना देखो दिल को देखो छोड़ो यह नादानी हाए हम कल थी जवानी और दुनिया थी दिवानी इसके हम भी थे तिल कार कोई करता था हमसे प्यार हमारा भी जमना था ये उमर है जयार के लिए ये नजर है क्या लशे ब्यार में भूए-भूए नें हमरा रूं-ूं देचर्ण हमारा ही जमना है हमारा भी जमना था तो जे सबत पढ़ा रहे हैं आप लड़कियों को जी मैं आपने कहा था आपको आरत जास से नफरत है क्यों बाद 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 एक हनुम सुभा साथ से पहले प्रोफेसर को स्टेशन पहुंचा दो स्टेशन बस बस सुभा आठ बजे गाड़ी जाती है अब हमें आपके कोई दर्वत नहीं मैं बस सुना नहीं चाहती और तुम जरा अंदर तो चलो अब मैं तुझे सेनेटोरिय में कैसे रखूंगा मां कैसे रखूंगा मां बाई बाई प्रोफेसर साथ आप चाह रहे हैं प्रोफेसर साथ इनके जाने से तुम लोग बहुत खुश हो आप नहीं जाएंगे प्रोफेसर साथ ये लड़कियां आप से जितनी नफरत करेंगी उतनी ही ज्यादा तनुखा मिलेगे आपको तुम लोग जाओ कॉलेज जाने के तयारी करो हरिया प्रोफेसर साथ का सामान कॉटेज में ले जाओ आप जाएए बच्चों को पढ़ाएए अजीब बुर्या है कभी निकालती है कभी रखी अब ज्यादा दिन नहीं टिकेंगे आप यहां क्यों मुझसे बैर करने पे तुली हैं आप अभी जे घबरा गए बहुत हस्ती हैं आप ये तो कुछ भी नहीं जिस दिन आप और भी ज्यादा बे आबरू होकर निकलेंगे उस दिन जी भर के हसूंगी मैं वो दिन जब आएगा तब आएगा उससे पहले एक दिन बहुत रोहेंगी आप मुझे रुलाने वाला आज तक कोई पैदा ही नहीं हुआ अच्छा जनाब देख लीजेगा कौन रोता है एक दिन मैं या आप देख लेंगे देख लेंगे दालो और दालो तालर की प्यास काट रहे है या बैंगन और बारी काटो यहां को बन्ना सिखाते हैं अच्छी बली बंबई में कॉलेज में पढ़ती की तो अब भी क्या विद्रा है यहां किसी कॉलेज में दाफिल हो जाने वह अर्मन माबाब के सद्ट गया मारती अब कॉलेज का नाम लिया तो शहीदो में नाम लिखाना पड़ेगा अच्छी जासकती मुझे चुटी है फूलणी तीता को चुटी होने में अभी देर है मैं दब तुक लाट आउंगी लाट आउंगे तुम नहीं जा सकती आंटी को पता चल गया तो मैं पो क्या जवाब दूँगे अपना पूलणी कर्णल साब का बतलर कॉमाल अगर मैंने अंटी को बता दिया तो ठीकर ना करो मैं जल्दी लाट आउंगे कॉमाल कॉमाल तेलवास्ता साथ मेरा कोट तयार येस सर थोड़ा सा काम बाती बड़ा ही अजीब कोट आपने बनवाया था दोनों तरफ तेनी एगा क्या जी हाँ एक तरफ जवाने के लिए और दूसरी तरफ बढ़ापे के लिए जी जी कोई अतराज है आपको जी नहीं तीन मैं अतराज ले सकता है जरूर जरूर आईए आईए यहाँ पर से तंग है ये जीन्स कमर पर से ध筹ीण क्या बना दिया है वो सब ठीक हो जाएगा आप बिल्कुल फिकर नखरें मिस नीना क्या फीकर ना करों बार बार चकर लगाने पर भी कोई ना कोई नुक्स निकलहिए आता है अब ख्याल रखिएगा वो सब ठीक हो जाएगा मिस नीना कब तक ठीक कर देंगे आपी से बस दो दिन में तो ठीक है बुद को दो बजे आउंगी मैं इसे लेने वेरी वेल मेडम इला माश्य साथ गोट आपने बहुत अच्छा बनाया है इसकी लंबाई ज़रा कम कर दीजिये मैं भी बुद्वा क्वाउंगा दो बजे के करीब मैं वेरी वेल सर्व इधर आना जरा येस माडम मेरे दुपट्टा कहा गया दुपट्टा हाँ जीस बहनते वक्ते हैं यह अंदर तो उता रहा था मेने कहा गया मैं कहती हूँ ऐसे लफंगे लोगों को तुम अपने आने ही चू देते हो वो अपना कोट लेने जरूर आएगा तब मैं तब को मारो गोली मुझे अभी अपना दुपटा चाहिए ऐसी हालत में मैं घर कैसे जा सकती हूँ एक तरकीफ है कमीश का कपड़ा ए मिस्टर मैं? हाँ तुम ये तुम्हेरे गले में क्या है? रस हमेम सहब रस तांसन हिर्नी को खेच लाते थे मैं हसीनों को खेच लाता हूँ अपने करीब मैं इस दुपट्टे की बारे में पूछ रही हूँ, मेरा दुपट्टा मालूम होता है शायद, बड़ा ही आशिक मिजज है कमबक्त, देखी मेरे कोट के साथ लिप्ता हूँ चला है तुम सीधी तरह से मैं दुपट्टा देते हो है मैं बुलाओ पुलिस को बुलाई, जुरूर बुलाई, पुलिस हम दोनों को ठाने ले जाएगी और वहाँ आपको अपना नाम और पता लिखवाना पड़ेगा और फिर आपके घरवालों को खबर हो जाएगी कि ये पेलर शॉप में आप नहीं, नहीं, क्यों, घबरा के मैं अगर मैंने आपको पुलिस के हवाले कर दिया तो वह आपको हवालाद में बंद कर देंगे अचानक मेरे लिए बहुती दर्थ उमड़ा है आपके दिल में, कहीं कुछ भी कहिए, अब तो पुलिस से दिलवाएगी आपको ये दुपट्टा, जी सुनो, सुनो, तरस खाओ मुझ पे, मैं बिना दुपट्टे के घर गई, तो घर वाले क्या कहेंगे कहेंगे वहेंगे कुछ नहीं, सिर्फ दो-चार थपड लगाकर आपके ये गुलाबी गाल सुर्ख कर देंगे मेरा दुपट्टा वापिस कर दो, मैं तुम्हारे हाथ जोड़ती हूं बाबा सिर्फ हाथ जोड़ने से काम नहीं चलेगा, मिमसा आँखों में आशु छलका कर आपको गिर्गडाना होगा मेरे आगे इंसान नहीं, जानवर हो तुम, उझे थपड़ खाना मन्जूर है तुम्हारे आगे कभी न गिर्गिराओंगी में, कभी नहीं नहीं रोई सुनिये क्या है? एक और शर्त में वो टुपट्टा आपको वापस कर सकता हूँ आपको टुपट्टे की रिस सीद देनी होगा रिस सीद? जी हाँ, अपने नाम की, क्या नाम है आपका? विम्ला ओ, तो लिखिये जटपक लिखे लिखे प्रीतम प्रीतम चौके नहीं, मेरा नाम है लिखे लिखे क्या देख रही है आप? तुम्हारी शर्त कुछ आनी पहचानी सी मैंने तुम्हें कहीं देखा है जी, जरूर देखा है कहां? सपनों में आगे क्या लिखना है? अगर आज तुम मेरा डुपटा वापस ना करते तो जानते हो मुझ पर क्या गुजरती जानते हो मुझ पर क्या गुजरती नीचे अपना नाम लिख दो लिख देजिए आपकी? आपकी पिमला जी नहीं नीना तुम्हें मेरा नाम केसे मालूम हुआ? तेलेवाश अपेरो और तेलेवाश से सुनाता, आपको निना कहकर पुकारा था लिखे, लिखे,। लिखे often take you! ये रही टुपटए की सब्रीच, ये रही आपकी कजिए ये रहा मेरा पहलarm 53, और ये रहा आपका टुपटऍटा यहाद में तेलो मासे से लिए मोसे वापस कर दूँगा है करी अब पुआ अब पुआ अब पुआ करेहर कला सीप कर लोट रही हो बालिके अगर आपको घर चलना तो जल्दी आए किन्तु इतनी जल्दी भी क्या चलो ड्राइवर बालिके बालिके इसमें नाराज होने की कंसी बात है बुढ़ाबे में करो ड्राइवर उत्रो नीचे उत्रो बीस मिनिट लेट हो ये देर कैसे हुई जी बेबे नीना क्या किया इसने कहां गई थी ये फूल रानिंग जवाब दे मुझे जी कहीं नहीं सच सच बता वरना खाल खीच लूंगी तेरी लडकी ने जुरूर आज जुरूर आज कुछ हुआ है जी हाँ हुआ है क्या हुआ है आप ही क्यों नहीं पता देती जी मैं आंटी जी दरसल मेरी वज़े से इन सब को देर हुई है दोपहर को शहर गया था सोचा बापसी में गाडी में लिफ ले लू बूड़ा आदमी जो टहरा रास्ते में एक दो चीजे खरीदने के लिए मैं गाडी को रोका भी आप सच कह रहे हैं जी बिलकुल हर कदम पे अपनी ही वज़े से देर हुई है कसम ले लीजे आएंदा कभी इस तरह देर ना कराईए गई ने आप नहीं जानते कैसे कैसे खालत आते हैं मेरे दिमाग में जल्ला कहेंगी शायद आप इन्हें गलत समझ रही है माना के इनका बरता बड़ा सक्त है लेकिन ये सक्ती शायद मुहबत की वज़े से हो मुहबत आंटी को और हमसे देखा नहीं आप आप लोग 30 मिनिट नहीं लोटी तो कितनी परेशान हो गई वह आपके सिवाए इस दुनिया में और है कौन उनका शायद आप इक लिए उन्हें अभी तक शादी नहीं की उन जैसी डिक्टेटर से शादी करता ही कौन मर्द हमेशा उनके साई मैं नहीं मानता मैं नहीं मानता पड़ी लिखी है दौलत मन है जवानी में खुबसूरत भी रही होंगी चाहती तो आसानी से शादी कर लेती लेकन अगर कर लेती तो आप लोगों की देख बाल कौन करता है हमारी धैपल सिफ छे महीने से कर रही है वह समझे आप छे महीने से जी हाँ छे महीने पहले हमारे माबाब जिंदा थे हम उनके साथ इस नरख से बहुत दूर थे आप आंटी की चमचागिरी कीजिए लेकिन हमारे सामने नहीं हम उनसे नफ्रत करते है और आप से भी शुक्रिया हम बढ़ाय पॉंगा पंडित उसका खयाल है कि वह आँटी को समझता है कल ही समझ जाएगा क्या बनाया फुल्डानी वही तुम दोलों के लिए फ्राइट टमाटर, सलाथ की पतियां एंड बार्ले वाटर बार्ले वाटर? यस जद देखो तक जौ का पानी और ये कर्विक घास हमें इंसानी जानवर बस करो, पूरा भर दो लेकिन आँटी में इस सब कैसे सब पीना पड़ेगा एक गुन नहीं छोड़ सकोगी, समझी? तुम्हें जो कुछ कहा मैंने सब सुन लिया है तुम्हें जो का पानी पसंद नहीं गर्म और तेज कंगे पसंद हें गर्म और तेज खने तुम्हारी मा को भी बहुत पसंद दो दिन के लिए हमारे यहां महमान बनकर आई थी और मेरे भाई को ऐसा फासा के सारे खानबान की मर्जी के कि CJ Him ऐ सा लामश! क्या कहना चाहती हूँ? वो.. वो क्या? उनका खयाल है आप बड़ी खुबसूरत हैं उन्हें आपके शकलों सुरत अच्छी लगती है क्या? जी हाँ, उस दिन कहा कि जवानी में आप बड़ी खुबसूरत रही है उसकी देख मत! मैं उसे, मैं उसे! कौन है वो? मर्द या औरत? मर्द, प्रोफेसर सहाब प्रोफेसर? प्रेमा! प्रोफेसर को फॉरण बलाओ, फॉरण! आज पहुंगा पंडित की छुटपी जल्दी खाओ, का वक्त हो रहा है चूले में जाए खाना हमें भूगा रहना पसंद है आपने मुझे बुलाया तुम्हारी ये हुमत? जी तुम्हें मेरी शक्ल सूरत अच्छी लगती है कह ये सच है? जी नहीं, बिलकुल गलत तो क्या वो नकियां जुट बोलती है? तुमने उनसे कहा है कि मैं जवानी में खुबस६रत थी जी, बात ये थी कि उस zaman मने ँने सभ हा था जवानी और खुबसूरते के बाते? ये गंदी बाते समझा रहे थे तुम उनको जी नहीं, मैं समझा रहा था कि आप उनने कितना चाहती है लेकिन उसमें मेरे खुबसूरती का जेकर कैसे आया जी, उन्हें समझाते हुए ये कहना पड़ा कि आप जवानी में काफी खुबसूरत रही होंगी चाहती तो अच्छी से अच्छी जगा शादी कर सकती थी और अगर आप शादी कर लेती तो आज मा की जगा लेकर उन लड़कियों को कौन पालता उस ओरक का नाम न लो मेरे सामने मा की नहीं, बाप की जगे ली है मैंने जी घलती हुए मुझ से बाप ही की जगा ले सकती है आप बैठिये शुक्रिया उन लड़कियों ने जरूर मुझे बुरा भला कहा होगा शायद इसलिए आप समझा रहे थे उन्हें जे नहीं, उन लड़कियों ने कुछ नहीं कहा मैं यूही समझाने लगा यूही? यूही क्या? बस आपकी तारिफ करने को जी चाहा इसलिए बैठे बिठाए, मेरी तारिफ करने के जी क्यों चाहा आपका नगाने क्यों, बस चाहने लगा हम, आएंदा मेरी तारिफ करने को जीना चाहे आपका समझे? जी, बिलकुल, जिंदगी पर तारिफ नहीं करूँ अब जाओ, बच्चे को पढ़ाना जाए सुनिये वैसे जी चाहे तो कीजी तारिफ लेकिन वो खुबसूरती, जवानी वाली बाते समझ गया ना? जी, समझ किया, बिलकुल समझ किया यह सब क्या हो रहा है? अपनी किताबी ले क्यों नहीं बैठे तुम लोग प्रोफेसर साब, आज आपको छुट्टी मिल गई ना छुट्टी? आपको छुट्टी तो हम कभी छुट्टी क्या इसी छुट्टी? बड़ी देदे कहते थी, आज पुंगा-पंडट को छुट्टी मिल जाएगी तो मेरी छुट्टी कराने के लिए वो गुल खिलाया मेम साहब ने अच्छा, अच्छा चलो, चलो, कोई छुट्टी नहीं, कोई छुट्टी नहीं किसा पर रिकलो, बड़ो, बड़ो ओंगा-पंडट कहती है मुझे मेरी जीन्स ठीक कर दी आपने आपकी मर्जी के मताविक मेड़म, नूर मेम साहब की जीन्स केविन में पहुंचा दो ट्रायल लीजे, खुश हो जाएंगी आप आपका कपड़ा, कपड़ा, ये तुमा ने उन मेम साहब को दिया था और उन मेम साहब ने मुझे दिया अब तो समझगे न, तुम हमारा रिष्टा समझ गया था बिल्कुल समझ गया, वो कोड तयार है आपका सुनो, जी नीना दियर तुम यहां? जहां तुम, वहां हम तुम्हारी यह हिम्मत शांती, शांती ये चिठी आपके घरवलों तक पहुच जाए ये तो आपना चाहती होंगी तुम्हारी यह तुम, मुझे आपस एक बहुत जरूरी बात करनी है ये रहा आपका कोट और ये चेंज Thank you very much, वह दूसरा बंडल जल्दी से तयार कर लो अभी रहा क्या चाहते हो तुम्हारी आपका मधूर साथ चाहता हूं क्या मतलब फिलहाल जीवन भर का साथ नहीं चाहता सिर्फ पल भर का इस दुकान से बाहर तक आप मेरे साथ चलेंगी हरगे नहीं जाएंगी तो जरूर मैं कहते हूंग शांती, शांती ये आफका दूसरा बंडल तांक यू समच तांक यू समच आव डियर कम कुछ खयाल ना करना टेलर मास्टर साथ हमारा तो ये सिलसला पिछले जनम से है समझ गया सर बिलकुल समझ गया मेरे कपड़े मेरे कपड़े कहां गय ये चाह रहे है मेरे बंडल देती हो या नहीं रोए गिरगड़ाईए शायद मिल जाए मैं गिरगड़ाँ तुम्हारा सर सरे तसलीम हम है जो मिजाज यार में आए बात तो जब है ये फरमाश प्यार से आए अच्छा मसे ही बाई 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 प्रुम्हार बाई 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 मैं चली मैं चली पीछे पीछे जहाँ सजदे में हुसन के जुक गया आसमा लो शुरू हो गई प्यार की दास्ता सजदे में हुसन के जाओ जहां कहीं आखों से दूर दिल से न जाओगे मेरे हुदूर सजदे में हुसन के जुक गया आसमा लो शुरू हो गई प्यार की दास्ता मैं चली मैं चली पीछे पीछे जहाँ ये न पूछो किदे ये न पूछो कहां मैं चली मैं चली पहके कदम चाहे पहके नजर जाएंगे दिल लेके जाएं जिधर प्यार की राहों में प्यारा सफर हम खोब जाएं तो क्या है फिकल मैं चली मैं चली पीछे पीछे जहाँ ये न पूछो किदे ये न पूछो कहां सजदे में घुसन के जुग गया आसमा लो शुरू हो गई प्यार की दासता मैं चली मैं चली हम थाएं हम थाएं आपने नाजक उंगलियों को बेकार तकलिफ दे रही हैं आप असली खत तो यह है भाई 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 भी माई आमाला सारे बच्कियां जला दो ना सो आमाला आप तुम जाओ आपने मुझे याद किया क्या मैं क्यों तुम्हे याद करने लगी मेरा मतलब है के आपने मुझे बुलाया हाँ बैठी ना बैठी ना आप यहाँ अच्छे तो है जे बिलकुल मैं कल सवेरे बाहर जा रही हूं जी आप वहाँ नीचे कुछ पढ़ रहे हैं क्या जी नहीं यूही देखिये मैं क्या कह रही थी मैं क्या आप कल बाहर जा रही है हाँ नीना के पिता जने के मेरे भाई प्लेन एक्सिडेंट में अपने पतनी के साथ खत्न हो गए बंबाई में रहते थे वो वहाँ उनकी काफी ज्यादाद जो इन बच्चों के नाम करानी है लेकिन उसमें कुछ कानून ही जगड़े है जी उसी सिलसिले में एक बड़े वक्ल से मिलने में बाहर जा रही हूं शायद एक दो दिन लग जाए मेरे ख्याल है मैं आप पर भरोसा कर सकती है आप मुझ पर भरोसा करें ये दो खुशकिसमती है मेरी उन लड़कियों पर नजर रखिएगा कड़ी नजर बिलकुल कड़ी साहब बिलकुल अब जाओ अच्छा देखिए मेरे बारे में यहने कुछ बरस पहले में कैसी थी उस बात का जिक्र लड़कियों से बिलकुल नहीं करूँगा बिलकुल नहीं उस बारे में खुद भी नजर सोचिए जी जी माजी इतने रुपे खुले पड़े है अरे मेरे बेटे ने भेजे हैं पूरे तीन सो है वो बहुत बड़ी तंखा लेता है अब तो सोचो तो जरा मैं ठेरी बुड़िया इतने धेर सारे रुपे कहां खर्च करूँगी भला पर वो भेजे बिना नहीं मानता बहुत त्यार करता है मुझे बहुत और लिखा है जैसे ही छुटी मिली फोरण आएगा जी हाँ और रुपे तो रखिये न अरी रखती हुँ न लाखों में एक है मेरा बेटा जी चाहता है बस दिन रात देखते है रह बड़ी सुन्दर है क्या आया तो था यह मुझे छोड़ना है तब शायद तुने उससे नहीं देखा जी ने ठर मैं उसकी फोटी दिखा देखा यह देख क्यों? सुन्दर है न जी हाँ बहुत बहुत हनवान सिंग सब काख़ात ले लिये? यह यह जरा इनका ख्याल रखेगा जी बिलकुल बिलकुल दीदी बालीके विध्यालाई से छुट्टी है विध्या से नहीं चलिए संस्कृत पढ़िए अच्छा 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 आप लिए अच्छा विध्या अच्छा नहीं मेरे गाने से अच्छा तो तांसनी दावा भी है हुजूर को तो शुरू हो जाए सहाज फारन शुरू हो जाए फारन शुरू हो गया कहिए गले से गाउं या दिल से अपने सर से गुल बदर इस सहाब यहां से गुल होने का क्या नहीं गुल तो यह हो नहीं सकते हाँ काटा जरूर है जी क्या तुम्हारा स्थ ए गुल बदन ए गुल बदन फूलों की महक काटों की चुबन तुझे देख के कहता है मेरा मन कहीं आज किसी से महबत नहो जाएं ए गुल बदन ए गुल बदन खूलों की महक काटों की चुबन तुझे देख के कहता है मेरा मन कहीं आज किसी से महबत नहो जाएं कहीं आज किसी से महबत नहो जाएं क्या हसे मोड पर आ गए जिन्दगान के हकिकत न बन जाए मेरी कहानी क्या हसे मोड पर आ गए जिन्दगानी के हकिकत न बन जाए मेरी कहानी जब आहें भरे ये ठंदी पवन सीने में सुलग उठती है अगन तुझे देख के कहता है मेरा मन कहीं आज किसी से मुहबत न हो जाए कहीं आज किसी से मुहबत न हो जाए क्या आजीव रंग में सज रही है खुदाई के हर चीज मालक ने संदर बनाई क्या अजीव रंग में सज रही है खुदाई के हर चीज मालक ने संदर बनाई नदिया का चमकता है दरपन मुकडा देखे सपनों की दुलहन तुझे देख के कहता है मेरा मन कहीं आज किसी से महबत ना हो जाए कहीं आज किसी से महबत ना हो जाए मैं तुमी से यूँ आँखे मिलाता चला हूँ के तुमी को मैं तुम से चुड़ाता चला हूँ मत पूँच मेरा दीवाना पन आकाश से उंची दिल की उड़न तुझे देख के कहता है मेरा मन कहीं आज किसी से मुहबत ना हो जाए ए गुल बदन ए गुल बदन पूलों की महक काटों की चुबन तुझे देख के कहता है मेरा मन कहीं आज किसी से मुहबत ना हो जाए कहीं आज किसी से मुहबत ना हो जाए कहीं आज किसी से मुहबत ना हो जाए नीना इससे पहले भी मने तुम्हें बहुत परेशान किया पर तुम कभी ना रूई लेकिन आज आज से पहले तुम इतना परेशान कभी भी न कर सके मुझे लेकिन आज आज तुम रोई हो सोचा था जब तुम रोगी बड़ी खुशी होगी मुझे लेकिन आज आज तुम्हारे आंसु देखर एक बोच सा है मेरे दिल में तो पी बता दो ना कौन हो तुम आज सिर्फ इतना कह सकता हूं तुम्हारा दुश्मन नहीं हूं मैं सुनिये यह गेन मेरा है यहां कैसे आया? उनके, क्रिकट खेल रहे थे हम लोग तो संभाल के क्यों नहीं केलते? बाल बाल बचके है मेरा सर तूट जाता तो? यह नहीं, तूट ही नहीं सकता बड़ा मजबूद गेन है वो अच्छा? जरत देखूं तो इसकी मजबूद थी थैंक्यो अरे वे साप, साप कहां, कहां अरे वाप रहे सचमुच बड़ा मजबूद गेन है बिल्कुल नहीं टूटा मान गए देवी जी आपको लई यह गेन वापस करती है लड़कें से लचने का नतीजा तो मालू हो गया ना आपको मगर चोड़ खाने के बाद अब गेन तो क्या गेन का साया भी यहां तक नहीं आएगा लई यह गेन वापस कर दीजे प्लीज थैंक्यू वेरी मच्छ आँटी कौन था वा मर्द? आँटी वो? बेहया लड़की दिन दहारे वो मर्द तुमारा हाथा में खड़ा था आँटी में उसका गेन वापस करी थे अफ़सूर शकर रहा मैं खूब समझती हूँ आजकल के लड़कियों को जरा नजर हटाई नहीं कि लगी दिखाने अपने लच्छन और आप मैं आपसे कह गई थी कि लड़कियों पर कड़ी निगराने रखना फिर वो मर्द यहां कैसे आया वीटा ने ठीक ही कहा था उसका क्रिकेट बॉल यहां आपड़ा था वो बॉल एक बहाना था वो लोग आपस में क्या बाते कर रहे थे आप इतनी दूर खड़े खड़े कैसे जान सकते हैं मैं जानता हूँ ऐसी वैसी कोई बात नहीं है रीटा एक भली लड़की है बहुत स्यारा सकती बढ़ती जाये बात बात पर शक किया है जाये तो अच्छी भली लड़का भी बिगड सकती सिर्फ प्यार और नर्मी से ही बच्चों चुप रहे हैं आप हस्ते बड़े जा रहे हैं हमारे घरे और मामलात में दखल देने वारे आप को रहते हैं तुम्हों अची आई फूल रानी जी आई मालके दो दिन तक रीटा का खाना पिना बन 2400 घंटेओं से कमरे में बंद रखो समझी खाना पिना बिलकुल बंद थैंक यू प्रोफेसर साहा कोई बात नहीं कोई बात नहीं खित करेगा वाए भी लगा भाड़ खित करेगा खित करेगा शिता देवी भारी रहलेंगी क्या अब भट जाए ये बीच मसे मैं इस नमत खराम के खाल खिचलूगी मेरे हुकम के खिलाम खाला ले जराता बहन के लिए इतनी सी उमर में मुझसे धोके बाजी करता है धोके बाजी नहीं तो क्या प्यार करेगा एक चलाद के साथ कोई प्यार करता है चलाद तुमने मजे चलाद कहा जी हाँ चलाद कहा एक मासुम बच्चे को जो इतनी बेरहमी से पीटे वो चलाद नहीं तो और क्या है निकल जाओ, फॉरार निकल जाओ यहां से जी खिया मत चाहता हूँ मगर याद रखी सिर्फ प्यार और नर्मे से आप बच्चों को अपना फर्मा बर्दार बना सकती सलम से कभी न बना सकेगी कभी न आप जवानी में काफी खुबसूरत रही होंगी चाहती तो अच्छी से अच्छी जगा शादी कर सकती थी इधर आईए जी आपने मुझे क्या समझ रखा है अंदर आईए आप से मुझे बात करनी है अंदर आईए जी आया बिलकुल आया बिलकुल आया जी आपने मुझे जल्लात का क्यों आप मुझे बहुत बुरी समझते हैं न मैं कहती हूं आप मुझे नहीं समझते बिलकुल नहीं शायद मेरा मतलग आप जो आप मुझे समझते हैं गलत है पहले आप मुझे ठीक समझते थे कब उस दिव उस दिन जब आपका मन चाहता के मेरी तारिफ करें उस दिन ठीक समझा था आपने मुझे जायद क्या मैं कहती हूं आप मुझे वही क्यूं नहीं समस्तेशाया आप मैं जलाद महीं समझ्धाया आपने मुझे जलाद समझा तो मैं सीता देवी मैंने दCause अब कुछ घुसे मे पातले में कह दिया था कल आपको बंबई जाना होगा क्या बंबई हाँ वहाँ नेना के नाम जो जाइदाद करानी है उसी सिलसले में वकिल वगरा से मिलना है बड़े भरोसे का काम है आप ही ने कहा थो ना कि मैं आप पर भरोसा करूँ तो ये खुश किसमती है आपकी जे तो फिर कल ही जाएए बड़ा ज़रूरी काम है कुछ दिन बाद हम भी आएंगे वहाँ आप जाएंगे ना जे जाओंगा नॉर्वल नॉर्वल मा अच्छी हो गई मैं फिर से जवान हो सकता हूँ जवान तो आप क्या भी बुड़े है जे मैं मतलब है कि मा की फिकर में जवानी में बुड़ा बना दिया डॉक्टर साथ यह बताईए मा बिलकु ठीक हो गई है घवराने की कोई बात नहीं पहले से बहुत बेतर है कुछ दिनों में बिलकुल अच्छी हो जाएंगे अच्छा थांक यू डॉक्टर प्रीतम ये क्या है? मा वो मा वो वहां मुझे नाटक खिलना पड़ता है मा उसके लिए नकली दाड़ी खरीती तु वहां बच्चों को पढ़ाने गया है या नाटक खिलना? ये तो मुसीवत है मा पढ़ाने के साथ मुझे नाटक भी खिलना पड़ता है तु जल्दी से ठीक हो जा मा मैं फोरा नाटक खिलना बंद कर दूँगा बहले ये नौकरी चली जाए ऐसा ना कहा बटा बड़ी मुश्किल से तुझे ये नौकरी मिली है तु मेरी बिल्कुल फिकर ने कर अपने काम का इज में दिल लगा वहाँ दिल तो मैंने लगा लिया है मंगर वो नाटक खिलना मुझे पसंद नहीं मा कालेज में तो बड़ी लगन से नाटक खिला करता था अब क्यो पसंद नहीं यही तो मुसीबत है मा वहाँ दिल लगने के बाद भी वो नाटक खिलने को मेरा दिल नहीं मानता खेर बंबई जाकर कोई तर्कीद मिका लूँगा बास आज अलुआ मेरे सुलाय हमारे साब सहना दुआ मैं तुमारी निये थोड़ा उड़ा लाया नाटक बार मालतीष प्रमेश भीया तुम इदर कैसे है पिताजी आज कलकते जा रहे हैं दोजा दिन के लिए मामा जी कलकता गए और आज के लिए मैदान साथ तब तो जरूर कोई पार्टी जमेंगी कल ही बहुत बड़ी पार्टी इन्हें देखने के बाद हुई है या पहले से कोई है जी मैंने ही आसकोंगी घब रहा हो नहीं गोड़ी लड़कियों के मामले में जरूर से ज्यादा शरीफ है यह पार्टी दिन में होगी आईये लो जी नहीं आंटी का डर्टी मुझे आंटी का कोई डर्टी देखिए फिर भी मैंने ही आसकोंगी मालती आपके साथ होगी फिर क्यों इनकाव जूरूर आंटी से डर्ती हैं आप मै ने कहा न मैं आंटी से नहीं डर्ती मैं का जूरूर आउंगी तर तर रमइंश भैया कल मलेंगे कर दो कर दो मैं चलू अप ये जल्दी जल्दी? दो जिन्ट होगी यहाँ बड़ा जालिम था कौन? जिसने घड़ी बनाया उससे भी जालिम था को यार कौन? जिसने फर्स बनाया उससे भी जालिम था को यार कौन? जिसने दिल बनाया पिर कब मिलोगी, अप नहीं, आंटी का डर है? जी नहीं, जुरूर है, जभी तुम इलने से इंकार कर रही हो, मैं कहती है मुझे आंटी का कोई डर नहीं, वे कली तुम से मिलूगे जभी तुम से मिलूगे तुम से इंसरी पने से शियुए धाल प्रतुरीण जे नहीं, पिर यदी, दोडर के रहे लुग का ही बात्याय है मैं पूछती हूँ, जे लोग यहाँ आए कैसे? Easy old lady, easy. बत्तमीज! Is her blood pressure all right Nina? Madam, बात दरसलिए है कि हम सब Nina के बहुत पराने दोस्त है. Nina ने यहाने का में लेडर भी लिखा था. आप दुनों के हमाने साथ ही ठरना होगा. ठरना तो एक तरफ़ा. तुम लोग Nina से मिल भी न सकोगी. समझें? लेकिन अंटी. आपने शायद मुझे तो ना पहचाना होगा. मुझसे बात करो. क्या चाहते हो तो? जी, चाहता हूँ. इन है. क्या? और आपको भी. मैं चाहता हूँ कि आप दोनों मेरे साथ चलें. मगर तु वो कौन? मैंने पहले भी कहीं तुम्हें देखा. और शयाद आपने मुझे कहीं पर… मुझसे बात करो. जी मेरे मतलब है कि आप लोगोंने मुझे कहीं दी नहीं देखा है. मेरे चाचा जी को देखा है. प्रोफेसर सहाब, पोटल में बीमार पड़े हैं. बीमार पड़े हैं? जी हाँ. क्या बीमारी है? जी घबरात की बीमारी है. देखिए न, आप इदर आईएं, उधर कपपी शुरू हो गई है? सावान आने में देर है. चलिए, चल कि चाए पी. चलिए, पहले तो कभी नहीं मिले. फिर हमें पैचान के चलिया तुमने? जी, चाचा ने बताया था के प्लेन से दो देवियां अकेली आएंगी. बाकी जितनी देवियां आएं उनके साथ देवता भी थे. हम. तुम्हारी शकल तुम्हारे चाचा से बहुत मिलती है. जी बिलकुल, फर्क सिर्फ दाड़ी का है. चलिए, मैं बिल देखे आता हूँ. ये रहा आपका कमरा. सावान दो रखनो. चलिया. प्रोफेसर साब के कमरा कौन था है? ये साथोला कमरा, number 48. आप लग बहुत थक गए होंगे, जाकर आराम केची. नहीं, पहले मैं उन्हें देख लू. देखिए, राद भर तडपते रहे वो, लोटन कबूतर की तरह. सबेरे सबेरे आँख लगी है, सोने दीजे उन्हें. दो भेंटर से तो तुम हमारे साथ हो, शाय जाग गए हो अब तक. ये नहीं, मैं उनकी मजबूरियां जानता हूँ, वो जाग ही नहीं सकते. पर देख लेने में क्या हर्ज है? मैंने कहा था ना आपसे, बेचारी रात भर तडपते रहे, लोटन कबूतर की तरह. आइए, चलिए, जाग जाएंगे, आइए, आइए. आप लोग अपने कमरे में जाकर आपना सामान लगरा जमाईए, जब तक मैं टी और बिस्केट्स भीजवाता हूँ. आवनी ना? ठीका, ठीका? शाबाज, वरी गूद, वरी गूद. ये लो, अब वो दूसरा कहा? सामट में? ये सर. जाबदी, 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 जाली, लाली! गलो, 무엇 वारादोः से लिए कारेगि कैशपन, क्कारेश्पन मैं वीन स्की शेहर ने ने सम एइ हेलो सीता देवी जी मैं बोल रहा हूँ जी मैं हाँ अभी अभी जागा हूँ वो मेरा नौजवान भतीजा है न परितम बड़ा ही पाजी है इतनी जोर से दर्वाजा बंद किया के मेरी आँक ही खुल गई परितम ने तो आपको बताया ही होगा जैसे ही मैं यहाँ पहुंची फॉरन आपको देखने आए थी कमरे में जी हाँ उसी से पता चला के आप लोग पहुंच गए हैं सफर में कोई आ अरो बाप रहे क्या हुआ प्रभी जा करवट बाली के करवट बदलने लगा के फोन छूट गया हाथ से तबियत से अदा खराब है क्या है संभलने लगी है भाली के अब संभलने लगी है क्या हुआता प्रफेसर सहाब आपने बात बीच में ही जी हाँ जैसे ही यह आइफोन हाथ से फिसल गया ओ आपका बतीजा कहा है नीचे भेईद्य है मैंने उसे नौजवान है ना समझी ना आप जी हाँ जी हाँ अच्छा ही किया आपने वैसे लड़का बड़ा शरीफ है मैं तो यहाँ आते ही बीमार पड़ गया था बड़ी मदद की उसने मेरी कोट जाना वकील से मिलना सारा काम किया है उस नौजवान ने अच्छा पर आचानक क्या बीमारी हो गई आपको मयादी बुखार मालूम होता है टाइम पूरा होते ही उतर जाएगा आप फिकर ना कीजिए जल्दी जाकर तैयार हो जाएए पृतम ने बताया है साड़े ग्यारा बज़े कोट पहुचना है आप लोगों को उसके लिए तो अभी वक्त है सामान वगारा भी तो खोलना है आप लोगोंने ओ तो नीना कर लेगी आपकी तब्यक चीक नहीं कोई ना कोई आपके पास भी तो होना चाहिए जाओ नेना तुम सामान लगा क्या हो रहा है आपको कप-कप-कपी हो रही है ताहियो में कंबल नपट देती है परेगा ही आप मर गया मरा गया मरा गया मर गया मर हुआ क्या आज गया काम से चाहे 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 जल्दी से चाहे बना दीजिए जल्दी बच गया बाल बाल बच गया जी नहीं अब इसकी कोई जरुवत नहीं जाओ जाओ अपना काम करो जो करना है फोरन करो पी भी लीजिए ना ना अब रहने दीजिए वैसे भी गर्मी के मारे जान निकली जा रही है आपको तो पसीने छूट रहे है लाइय में पोश देती ना ना डॉक्टर ने कहा जितना पसीना निकले उतना ही अच्छा है मेरे पोशने से पसीना निकलना तो बन नहीं ही हो जाएगा लाइय में पोश दो अब क्या होगे कपकपी फिर से कपकपी शुरू होगे हलो आपका टेड़फन लाइय लाइय हलो हाँ प्रीतम बेटे कहां से बोल रहा है तू हम हम सब प्रूदम ठीक जाता है ना अच्छा आप लोगों को कोट फॉरण पहुंचना है लेकिन आपको इस हालत में छोड़कर हाँ कोई पास होता तो अच्छा ही था देखिये आज कोट में सिर्फ एफटवेट दाखिल करना है नीना के ली भी जा सकती है यहने हम दोनों को जाने की जरूद नहीं जी नहीं दोनों में से कोई भी एएग जा सकता है और फिर नीना को कोई तकलीफ नहीं होगी प्रीतम जो साथ रहेगा प्रीतम? जी नहीं, मैं खुद जाओंगी मैं भी चलती हूं आँटी तुम यही रख प्रफेसर साब के पास जल्दी जाएगा कोट का वक्त हो गया है प्रीतम नीचे आ चुका होगा मो क्यों फुला लिया भालिके प्रीतम के साथ जाने नहीं मिला इसलिए जी नहीं तो आपके प्रीतम से मुझे क्या? तो फिर चाह देख भालिके शायद तेरे कमरे का फोन बज रहा है अलो चैंग शाबाज चैंग अब देख मेरे टेलीफोन का नंबर उनके टेलीफोन नंबर से मिला दे हलो येस किसे बात करना चाहते हैं? अलो पिगल्स आईसे स्वीडी पाट कान? विनोट तुम्हारी आवाज को क्या हो गया है? जोकाम, dear जोकाम Not at all, not at all बुडिया की बातों का हम लोगने कोई बुरा नहीं माना देखो हम लोग सेंट्रल पार्क पर तुम्हारा इंतजार कर रहे है बुड़ा बीमार है? नेंती गोली खिलादे बुड़े को और खिसक आओ वहां से No, no! तुम्हे आना ही पड़ेगा हम लोग सब तुम्हारा इंतजार कर रहे है Professor साब Professor साब क्या है बालिके? वीनोद का टेलीफ़न था वो वीनोद का? जी हाँ, मेरे फ्रेंड्स मेरे एक जिगा इंतजार कर रहे है मैं मिला उन से मैं बहुत जल्लाट हूँगी Professor साब Please मेरे बजपन के साथ ही है वो सब अच्छा बालिके अच्छा परिस्ताडी की लाज रख लेना जरा फोरण जा और तुरंत लौटा ड्रेश चेंज करके दो मिनेट में चली मैं सुन तुना डिस्टरब का बोर्ड तरवाजे पर लगा देना जरा बड़ी नेंदा रही है वाज़ी पर तरह यूह फिललबा अंपी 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 तांसे गाथे इव्जे यूह तुना पर लेन भाहाए करके दो में करके ताम हैं तुना कर्ड़ी मैं तेज पुजा करने गया हूँ जी हाँ जी हाँ पकीर साफ हलो मिस्टर पिक्तम हलो आप इसीता देवी हाँ डीडू हाँ जीर अंकर अभी जिन्दा है मिस्टर पिक्तम आप आप अफिलेटों साथ लाए है ना? जी हाँ, बिल्कुल लाएँ आप आराम कीजिए मैं भी लेकर आता हूँ आराम कीजिए आप इनका ख्याल कीजिए मैं भी आप नेना तु यहाँ जहां तुम वहाँ हम तो क्या आंटी होटल लॉट गई उन्हें मैं कोट में जाम कराया हूँ लेकिन तुम तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो पहले यह बताई कि आप यहाँ क्या कर रहेंगे मैं मैं तो तुम्हारे चाचा जिसे पूछ कर रहे हूँ लेकिन आंटी को तुम मेरे बारे में कुछ बताओगे तु नहीं न? फिलहाल तो यही इरादा है बता दोगे? देखो अगर तुमने बता दिया तो तुम्हारे चाचा फारण नौकरी से निकाल दिये जाएंगे मैं भी यही चाहता हूँ कि बताओग बहुत जल्द इस मुसीबत से आजाद हो जाएं क्या? अगर आंटी ने मुझे भी घर से निकाल दिया तो? तो मेरा घर हाजिर है जनम जनमानतर के लिए अडवांस बोकिंग कर लीचे जरा ठहरो जरा ठहरो सदा मेरे दिल की जरा सुनते जाना खुली पलक में जूटा गुसा बंद पलक में प्यार जीना भी मुश्किल मरना भी मुश्किल आखों में इकरार की जलकी होटों पे इनकार जीना भी मुश्किल होई मरना भी मुश्किल जिस दिन से देखा तुम को तुम लगे मुझे अपने से और आखे रहे आखों में एक मन चाहे सपने से समझ ना आए क्या जीता मैं और गया क्या हार जीना भी मुश्किल मरना भी मुश्किल खुली पलक में जूटा गुसा बंद पलक में प्यार जीना भी मुश्किल मरना भी मुश्किल तुम प्यार छुपा के हारे मैं प्यार जता के हारा अब तो सारी दुनिया पे अब तो सारी दुनिया पे जाहिर है हाल हमारा पहुच के इस मनजिल पे लोटना अब तो है दुश्वार जीना भी मुश्किल मरना भी मुश्किल खुली पलक में जूटा गुसा बंद पलक में प्यार जीना भी मुश्किल मरना भी मुश्किल इसे मेरी बात न समझो क्या बनता है बात बना के कुछ कहना था मेरे दिल का कुछ कहना था मेरे दिल का जाता हूँ वो ही दोहरा के ना हो यकी तो पढ़ कर देखो आँखों में एक बार जीना भी मुश्किल मरना भी मुश्किल खुली पलक में जूटा गुसा बंद पलक में प्यार जीना भी मुश्किल मरना भी मुश्किल आख़ों में इपरार की जल की भोटों पे इनकार जेना भी मुश्किल हर मरना भी मुश्किल मरना भी मुश्किल आपसे बादे जिलना ज़रूर ना, आपसे आना, पूसरा ना. आपसे बादे, मुझे ज़रूर। यहां क्या कर रहे हो तुम, एफिडिविट लेकर कोड पहुंचने वाले थे ना? जी, गया था, वहां पता चला कि आप निकल चुकी है, बस आपके पीछे पीछे चला रहा हूँ. आखिर कब तक इंचदार करती है तुम्हारा? वकिल ने मामला कल पर टाल दिया, इधर लाओ वकागदा. जी. मैं प्रोफेसर साम से तुमारी शिकायत करना दी. ठेरी ठेरी, शिकायत शाम को हो जाएगी, देखिए प्रोफेसर साब सो रहे हैं. सो रहे हैं? तो पिर नेना कहा है? नेना? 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 नेना नहीं अपने कमरे में. कमरे में नहीं तो फिर.. प्रोफेसर भी नहीं है, दोने लापता हैं. लापता हैं? ओ, डॉक्टर, लोटन कबूतर वाला दर्द, उनको डॉक्टर के पास ले गया होगा. किस डॉक्टर के पास? मैं पता लगाता हूँ, आप अपने कमरे में जाके इंतजार कीजिए. नहीं, मैं इसी कमरे में इंतजार करूँगी. इसी में? मर क्या हूँ? जाओ, खड़े-खड़े मूग क्या देख रहे हूँ? यह साथ कपड़े हैं, साब. हाँ, ठीक है. अरे, वो लड़की कहा गई? लड़की? जब मैं बातरूम में जा रहा हूँ, साब हो तो बाहर की तरफ जा रहे बाहर? मेरे कपड़े? मेरे कपड़े लेके भागई! चोर, चोर, चोर! जाओ वाँ, साब जाओ? आहा, रेकले कपड़े लेके भागई! कपड़े? राजस्थानी कपड़े, घागरा छोली! बोटल से बाहर नहीं के हुँ, तो मोगी तरफ देखो! जाओ! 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 जाओ, जाओ! कर ऐके लेके रहागई जाओ, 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 जाओ! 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 वो रजिस्तानी लड़की देखी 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 कहा है ये चुपा रखिये मैंने काम हैंदा कुण अपना छोड़गा कुण कामने एक लड़की के पेचे दीवाने अरे बिगरता क्यों है भाई अपना काम कर बस काम कर मुद़ तो काम रखिंग अपना अरे क्यों अपना आया है, आया है। आया है। आया है। आप जाए अरे वाली के, कहा गई थी तू, नौकरी खत्रे में थी, बीमारी की हालत में कमरे से भागना पड़ा, तुझे डूणने के लिए कहा कहा दोड़ा, है मेरा दिल, लोहार की धौकनी बन गया है मेरा दिल आप तो मैं थग्या हूँ, मुझे उठा के ले चल, आपको, मैं उठाओ अरे तो ट्रॉली में ही ले चल, जल्दी कर, मेरा दिल, लोहार की धौकनी बन गया है, अरे चल भी मर गया, मर गया, लोहार की धौकनी हो गया है मेरा दिल, कहांगे इसे तुम लोग, डाक्टर के पास, डाक्टर के पास, हाराम, क्या हुआ कपकपी, फिर से कपकपी नेना जा, अपने कमड़े से कमब लिया, लाओ, अंदर में, समाल लाओ, लाओ चुपी रहिए, उधर पीता मिचारा भी परेशान हो रहा होगा आपको ढूंग भूंग ना जाने कहां भटकता होगा इतने सारे, हाँ, तभी आपकी हुंहु बंद होगी, हाई रे बुढ़ापा, अब तो एक मुसीबत बन गया है, देखिये, आप लोग जब से आये हैं, आराम नहीं किया, जाये, जाये आराम कीजिये, प्रीतम आता ही होगा मेरी देख भाल के लिए, मैं आपको अकेला नहीं छोड़ सकती, नेना बेटी, तू जा, आराम का, अब तो बुढ़ा पावा कई एक मुसीबत बन गया है मेरे लिए, चलिए हटिए, ऐसे बुढ़े भी कहा हैं आप? सकती होोगा है मेरी दो बुढ़ा है उती है है लोड़ा ने वोड़ा है होगा आओ बाली के, आओ आज तो आप अच्छे मले निजर आ रहे हैं प्रोफेसर साहब मुझसे बात कर, मुझसे जी बाहर मुड मुड के क्या देखती है किसी का इंतजार है क्या जाइए जाइए अब हम आपको अच्छी तरह पहचान गई है क्या कहा जो आप नजर आते हैं न, दरसल वो नहीं है आप तो फिर अजी बनिये मत, बड़े छुपे रुस्तुमें आप हमारी आंटी ने आजकल चुडे में फूल लगाना बाल काले करना किसके लिए शुरू कर दिया है हम अच्छी तरह समझते हैं बस यही समझे तो है क्या कहा आंटी चुडे में फूल मैं आज कैसी तवीत है आपकी ठीक, बलकुल ठीक कल जो मैंने आपकी देखभाल की यह सब उसी का नतीजा है जी उसी का, बिल्कुल उसी का वरना बेमारी को इतनी जल्दी न छोड़ता हू मैं क्या मतलब मेरा मतलब है कि बीमारी मुझे इतनी जल्दी ना छोड़ती जी अंटी जी कोट का टाय हो गया, चलो चले अगर आपकी तप्रेट ठीक हो गई हो, तो आप भी चलिये नहीं ये आजे तो उठे आंटी, इन्हें आराम करने दीजे मिस्टर पीता माते ही होंगे, वह में छोड़ाएंगे कचहरी अरे अब मैं उस लफंगे को कभी साथ ना जाने दूगा कली एफिडेविट गुम कर दिया था उसना ये कचहरी का मामला इन लॉंडों के बास का रोग नहीं है, चलिये मैं चलता हूँ मिस वर्मा, आपने अपनी छड़ी नहीं ली जी, दरसला वो एक बोश्ता मालूम होने लगा है, आएए चलिये कर दो आजी के प्लेम की जिन सिटे बिल गई? क्यो? कब जाता है? यही कोई है गंदे के पाद? जाई के बाद? लेकिन आजी, आज हम केसी जा सकते हैं? क्यों नहीं जा सकते हैं? वो, प्रफेसर साथ, प्रफेसर साथ को अपने वदीजे भी तुम मिलना है न? इतने फिर उसको मिलना हों मैं उस लफंगे, अब और क्या हमें लाए उस, हम आज ही चलेगे जी प्रफेसर सावान भी तो बन रहे हैं, इतनी जली तब कैसे होगा? अब हो जाएगा वालिक, इस दाड़ी में मच्छा, जवानों की तुष्टी पाई हमें, यू बांदूगा सारा सामाना है चलेए, मैं आपका बें चुका दूँगा, बड़े पर्थर दिल चाजा है आँ अब भातीजिय ते बिना मिले ही जा रहे हैं, दुष्टा को दरा भी खेल नहीं तो क्यो इतना खेल कर रही है उसका? भातीजा वो नेरा है या तेरा है? यह के तेरा या, वो मीरा वो और तेरा कौन है वो लफंगा? वो लफंगा नहीं है रहद देम जे पूरे जेशिता है आफने के बना बनाने है बुग दूदा ऑला कि बगाने है तेल गदावाला बहुता भूचछावा बहुता बहुता गाचावाशा जो पुगता कर दो कर दो कर दो तूम। आवाज देखे हमें तुम बुला मुहापत में इतना नहम को सचा आवाज देखे हमें तुम बुला मुहापत में इतना नहम को सचा अभी तो मेरी जिन दे है परेशा कहीं तो मेरी जिन दे है परेशा कहीं मर्क हाँ तुम भी ना परेशा दे की तड़ा से नहम को जला मुहापत में इतना नहम को सचा आवाज देखे हमें तुम बुलाओ मुहापत में इतना नहम को सचाओ मैं सासों के हर तार में छुप रहा हूँ मैं धड़कन के हर राग में बस रहा हूँ जरा दिल की जानिब निगाहें जुकाओ मुहापत में इतना नहम को सचाओ आवाज देखे हमें तुम बुलाओ मुहापत में इतना नहम को सचाओ नहागे अगर हम तो रोथे रहागे नहागे अगर हम तो रोथे रहागे सदा दिल मता मल्की गोथे रहागे या जो तुम पर मिटा हा उसे ना मिटा या मुहापत में इतना नहम को सचाओ आवाज देखे हमें तुम बुलाओ मुहापत में इतना नहम को सचाओ आवाज देखे हमें तुम बुलाओ मुहापत में इतना नहम को सचाओ तुम जहां तुम वहां हम तुम मुझे इतना क्यों सताते हो अब मैं तुम्हें कभी नहीं सता हूँ प्राम तुम्हें से कभी दून जाओ कि ना कई चन्मों तक नहीं लेकिन मैं कुछ देर के लिए जाना ही पड़ेगा वावास सुनी किसी मोटर के हान की आवाज है उस हान की आवाज के पीछे एक बड़ी कड़कदार आवास वाली है आवास वाली? नीना मैं तुम्हें सब कुछ बता सकता हूँ तुम्हें सब कुछ समझा सकता हूँ लेकिन उन्हें नहीं नहीं बता सकता हूँ आज में बापसी में, तुम्हें सब कोई बता हुआ, तुम्हें सब कुछ समझा, मैं इन ददार करे। बस मा, अरे एक लडड़ु वर खा ले न, मा लड़ु खाने का बग गुजर चुका है, अगर एक बज़े तक मैं वहां पोस्ट आफिस की नुकर पर नहीं पहुचा न, तो बुड़िया बगार मुझे लिए ही वहां से लोट जाएगी, लेकिन उनने यहीं क्यों बुला लिय किस मूँ से बुलाता मा, वो ठहरी मालकिन, नौकरों को सिर्फ नौकरों वाली शकल में देखने की आदत है उने, बड़ी मगरूर बुड़िया मालूम होती है, बस पूछ मत मा, मैं हाथ दोके भी आता हूँ मिस्टर पीतर, आपकी मार करीब करीब अच्छी हो चुकी, आप उन्हें जल्दी ही ले जा सकते कब तक? यही कोई एक दो-तीन हफतों में तब तक मैं कोई ना कोई इंतजाम कर ही लूँगा ला मा, कोटला यह नीना कौन है बेटा? नीना? लेकन तुम्हें कैसे मालू हुआ मा? इस ख़त से. ओ मा, यह यह ख़त, यह बात है के पढ़ ले है तुमने? हर एक लवस मैं चला मा, बहुत देर हो रही ही. सुन तो मा, ओ लड़की पसंद है तुझे यह सब तुम्हारे लिए है, मा घर कर सारा कामकाज तुम्हे करना पड़ता था न मैंने सोचा के एक आद लड़की पसंद कर डालू बस बस अब ज्यादा सफाई ना दे यह बता, कब ला रहा है बहु घर में? यही तो टेड़ी खीर है, मा अबर उनको सब कुछ पता चल गया तो क्या पता चल गया? यही हमारी बात, नीना तो खर मान जाएगी, मा लेकिन उसकी आंटी बड़ी जबरदस डिक्टेटर है उसस सूली पे चड़ा देगी मुझे मजाल है उसकी, लाखों में एक है मेरा बेटा वो कभी ना नहीं कर सकती, मा खुद चल कर उससे बात्चित करूँगी ना मा, ऐसा घजब ना करना जब कोई तरकीब निकल आएगी मैं खुद क्या हुआ? वो बुड़या की गाड़ी इदर आरी है मा, मैं चला, मैं चला अरे सुन तो, पृतर, ओ पृतर अरे आंटी कहा है? आप भी कोई दखने गया है, सैनेटोरियम में सैनेटोरियम में? अरे बापरे आज यहाँ एक प्रोफेसर सहाब जी हाँ, अभी अभी गया है आपकी गाड़ी की तरफ बेटा है वो मेरा आपका बेटा? जी हाँ ताजीब क्यों हुआ आपको? आपके उमर ज्यादा तो नहीं मालू होती यह तो सब यहाँ के इलाज का आसर है बहुत अच्छा सैनेटोरियम है यह जी, आयाये, अंदर आये न बैठिये मेरा बेटा आपकी बड़ी तारीफ कर रहा था अच्छा? जी हाँ, कह रहा था आपके हैं उसे हर तरह का आराम है बड़े अच्छे हैं प्रोफेसर सहाब पसंद हैं आपको बड़े शरीफ है वो सब लग उन्हें बहुत पसंद करते हैं सच मुझे बड़ा ही भोला है मेरा बेटा खामखा आपसे डरता है मुझे से? जी, शादी की बातचित करने के लिए शादी? जी हाँ, उसने मुझे आज ही बताया कि आप ही की मरजी पर सब कुछ है अगर आप मान जाएं तो वो शादी हो सकती है जी मैं जी मैं चलू सुनिया तो सुनिया तो आपने मुझे अपनी मरजी नहीं बताई आप आज से मुझे आपना कहा कीजी अजी पुडिया है अजी पुडिया है नजर से राएं इस तरह कहा वागे जा रहा है जी, जी आईए तो जरह, कारी में आईए जी, जी जी बड़े वो हैं आप जी बुजदिल भी हैं आप जी हाँ मुझे तो आज तक छुपाते रह लेकिन माजी ने मुझे सब कुछ कह ली सब कुछ? जी हाँ, सब कुछ देखे, मैं अपना कुसूर मानता हूँ शर्मया यापको जी शर्म तो कई महिनों से आ रही है जूटे कहीं के बेशर्म बनके माजी के सामने सब कुछ कह डाना अच्छा? बनो मत, मैं तो शर्म के मारे गड़ी गई वो हमारे बारे में क्या सोचती होगी क्या? मुझसे मेरी मर्जी पूछने लगी मैं तुम्हारी तरह बेशर्म थोड़ी हूँ जो जट से हां कहते थी किस बारे में? कुछ तु शर्म करो ट्रैवर सुन लेगा आराम से बैठो न टी तम होता है बच्ची होता है जी मैं तो दिलों से खेलने की आद दुत hoc जिसे उससे लौँ न लगा बच्ची वो खिलाडी तेरे प्यायर को पंक्चर फुटबाल की तरह ठुकुराा चुका नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता होता है बच्ची होता है इस जनम में तो सटक गया वो तेरे हाथ किसी दूसरे का हाथ थम लिया है उसने ऐसा ना कहिए प्रोफेसर साहब, ऐसा ना कहिए तेरा दुख मुझसे देखा नहीं जाता एक चाहने वाला पती चाहती है न तू तो फिकर ना कर, उस सेवा के लिए मैं हाजर हूँ प्रोफेसर साहब, कैसी बाते करते हैं आप सीधी बात है बच्ची, सीधी बात है आखर उस लफंगे और मुझ में फर्की क्या है सिर्फ इस दाड़ी मुझका, तो तेरे लिए उसे भी साफ कर दूँगा शर्मानी चाहिए आपको, मुझे नहीं पता था, कि आप इतने गिरे हुए निकलेंगे नीना, सुनो तो, नीना तू? ची, हम ठोके बास 420, लोफर, आवारा कही के सारे के सारे टाइटल तो गिनवाय दिये प्यार से भी एक बार नाम ले लो छोड़ दो मुझे, अब मैं जिंदगी पर तुम्हारा नाम नहीं लूँगी तुमने हम सब को धोगी में रखा क्या करता नीना दो बातों ने मुझे मजबूर कर रखा था एक तो मेरी बेकारी, दूसरी मा की भीमारी सच मानो नीना, जिस दिन मा ठीक होकर सैनेटोरियम से निकलेगी उस दिन में तुम्हारी आंटी को सब कुछ बता दूँ मैं पुछती हूँ, इससे पहले मुझे क्यो नहीं बता दिया अब तक मेरे जजबा से खेलते क्यो रहे राज जब तक राज है, सिर्फ अपनो को ही बतलाया जाता है जिस वक मुझे यकीन हुआ कि तुम मुझे अपना समझती हो, फॉरण तो तुम्हे बतला दिया मैंनी तुम जैसे धोके बास को, मैं कभी अपना नहीं समझ सकती फिर रोने लगी, आजकर तुम बहुत बोर करने लगी हो अब आओ भी, मुझे देर हो रही है अब क्या करेंगे? करेंगे कुछ, एक दो दिन में बताओंगा का हूँ? रीटा! अचा रीटा में लागा हूँ अचा कौन था वो? बोलो, कौन था वो? रुमेश रुमेश देखो रीटा मैं महबब के खिलाफ नहीं हूँ लेकिन उसके भी कुछ ठंग होते है शहर से इतनी दूर इन खंडरात में मिलना लोग तुम्हारे चालचनन के बारे में क्या सोचेंगे? शहर में उससे मिलती तो आंटी को पता चल जाता अगर तुम्हें आंटी का इतना डर है तो फिर इस लड़के से मिलती ही क्यों हो? मैं आंटी से नहीं डरती रमेश कभी यह ख्यात है कि मैं आंटी की डर से उसे मिलना नहीं चाती मैं कहते मैं नहीं डरती आंटी से तुम आंटी से बहुत डरती हो रीटा इसलिए जिद में गलत हरकतें करती हूँ उस लड़के से मिलना जुनना छोड़ दो मुझे वो लड़का अच्छा नहीं लगा क्यो? इसलिए के उसे तुम से सची महपत नहीं अगर होती तो मुझे देखर तुमें छोड़ कर भाग नहीं जाता जा जाओ, कॉलिज लड़ जाओ आए इंद आस लड़के से नहीं मिलना आजकल की लड़कियों से जब तक सक्ती ना बरती जाए वो सीधी रहा पर नहीं आती जरूर से जाना सक्ती की जाए तो लड़किया बिगड़ भी जाती है रीटा और निना बच्ची नहीं है, समयदार हो चुकी है शादी ब्या के काबिल है, कुछ उनकी मर्जी का भी ख्याल रखना चाहिए हर्गेज नहीं, उनकी शादी उनकी नहीं, मेरी मर्जी से होगा और निना के लिए तो मैंने लड़का विताय कर लिया क्या, कौन है, कौन है, किस है, किस है मैंने सोचा दो खानदानों का मेल हो, तो पुरी तरह से क्यो नहीं मैं समझा नहीं, किस खानदान कई लटका है वो जा, गुट्धु कहीं, प्रित्म है वो लड़गा, समझे togeth? मचच मच, सचमच, लीणा की शादी मुझसे हो रही तुमसे? मे Ratφतीजप मतलब है मेरे भुतिप्रक्व से पांचे, पांचे, पांचे लेकिन मौन तो जाएगा न हुआत! झीता! शादूरी! गादूरी! सिता, किसे देख रही हूँ? अनमान सिंग, प्रफेसर साब को कहीं देखा? जी हाँ, वो अभी नीचे टेखरी की तब जा रहे थे इस वक्त यहाँ क्या कर रही हूँ? उस लड़के से मिलने आई होना मेरे मना करने पर भी उस आवारा लड़के से तुम्हारा मेल जोल चारी है अब तक मैं क्या करूँ प्रफेसर साब? रमेज से मिलना बहुत ज़रूरी है मेरे लिए आप नहीं जानते बहुत ज़रूरी है मैना वो मुस्से नहीं मिलता जहां गई बुलाते थे मिलने नहीं है मैं सब ठीक कर दो मैं सब ठीक कर दो प्रफेसर साब यहां क्या कर रहे है आप दो लोग चलीने आप हाँ सब लोग आपका इंतिजार कर रहे है चले प्रफेसर साब आए प्रफेसर साब, यहां आईए अभी वा खामोश आप लोग जड़ा शान्त हो जाईए आप लोगों को यह जानकर खुशी होगी कि बहुत जल्द मेरी भतीजी नीना की शादी होने वाली है और जिस लड़के से शादी हो रही है वो कोई पराया नहीं अपने प्रफेसर साब का भतीजा है वो मुभारक हो कालिके मुझे भी कुछ कहना है आप लोगों को यह जानकर और भी खुशी होगी यहां जल्द एक नहीं दो शादिया होने वाली है जी हां दूसरी शादी मेरी सहली सीता देवी और प्रफेसर सहाब की पीतम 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 देतारी क्यों उतार दी बात बहुत बढ़ चुकी सोचता हूँ तुम्हारी आंटी को जाकर सब कुछ कहता हूँ उनका गुसा तो तुम जानते हैं अगर उनने तुम्हें घर से निकाल दिया तो तो मजबूरी है जाना है पड़ेगा अकेले जाओगे तुम्हें कैसे साथ ले जा सकता हूँ अब मैं बच्ची नहीं रहे जिससे चाहूँ शादी कर सकती हूँ कानूनन भी आंटी का मुझ पर अब कोई जोड नहीं कानूनन ना सही लेकिन शराफ़त भी तुक इची से को सब्सक्राइद तुम्हें मुझसे मुझसे मोहबट नहीं मिरे आंखुमें दे कर से भी बात को कहो कि मुझहें तुमसे मोहबट को को कोई, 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 अच्छा बला यहां बच्चों को पढ़ाने के लिए आया था क्यों तुमने मुझे तंग किया, क्यों मुझे बद्दा लेने पर मजबूर किया आज उसका नतीजा देख रही है, उधर तुम अपने दिल से मजबूर हो, इधर मैं, क्या कोई हल निकल आएगा पीता, तुम अभी अच्छी को असलियत मत बताओ, मत बताओ, शायद तुम ठीक ही कहती है, वैसे बिदे कल तक तुम उदे छुपाना ही पड़ेगा, जिर्फ कल तक, पाना लीटा को कोई ज़रूरी कान, उसके बाद मैं, अलमान सी, जल्दी हो दारी, तुम आपने देखी लिया है, यह देखी नया दिजाइन, घीरों का, रमेश बाबू, अचकन का ट्राल ले लेगे, मैंने आप से कहा था कि मैं शादी में अचकन नहीं सोट पहनूँगा, रमेश, शादी में अचकन पहनूगे तुम, जी पित यह शादी नहीं हो सकती, एक फुली भाली लड़की को दोखा देकर यह लड़का कहीं और शादी नहीं कर सकता, नहीं नहीं पिता जी, बात यह थी कि क्या बात थी, को लड़की तो खुद मेरे फीज़ पढ़ी है, देखी यह उसका खत, मेरी पीतर, मैं कल भी उसी जगह तुम्हारा इंतिजार करती रही, पर तुम ना आए, तर इस खाव मुष्पी वरना मेरी जिन्देगी बर्बात हो जाएगी, आज दो बजे जरूर आना, तुम्हारी दीता, लीजे, आप भी पढ़ लीजे, मेरा बेटा दूर भागता है फिर भी उस पर डोरे डाल रही है, वो अब वहा लड़की, थावारा फो नहीं, आका पेटा है, रीटा को पहका कर इसमें उसे अपने जाल में ठासा है, यसे रीटा से शादी करनी ही होगी, बखो मत, रूमेश की शादी वहाँ होगी, जहां मैं चाहता हूँ, अब भी वक अब आप जाएए, मैं अपसे पिता जी का कहना नहीं डाल सकता, कौमीने, पुजदिल, तु इस काबिल नहीं के रीटा तुससे प्यार करे, दुख नहीं दुखो से, पुजदिल आदमी है वो, निकम्मा, बिलकुल निकम्मा, अच्छा हो कि ऐसे निकम्मे के साथ तुम्ह यह ले, तुम्हारा खत, नहीं से चीन लाया, क्योंकि वो बुजदिल आदमी कहीं और शादी कर रहा शादी? हाँ, आज ही कल नहीं ओ मा, अब मैं कहें कि दो रहें, अब मैं क्या देरू, क्या देरू प्रीटा क्या बात थी, वो इतनी बेहाल हो के यहां से क्यों भागी थी? अपने मतलब की बात करो, यहां क्यों आया है? ना खुद नहीं आया हूँ, मालकिन ने मुझे बेजाए यह बताने के लिए के आज दुपह की गाली से आपकी मा यहां पहुंच रही है मा? नहीं क्या बात है, घबरा क्यों गया आप? कुछ नहीं, मालकिन से कहादना के वो न चाहे, मैं खुद आके मा को लियाओंगा प्रफेसर साब, प्रफेसर साब, रीता को क्या हुआ? रीता, ठीक हो जाएगी, गारी का वक्त हो रहा है, मुझे स्टेशन जाना लेकिन वो चील की तरफ क्यों भागी? चील की तरह? हाँ, पागलों की तरह बढ़ बढ़ा रहे थी, किसी तगी बेकार है? मीना, क्या बात है? रीता भाग गई, चील की तरह, चील की तरह रीता देवी और प्रफेसर साब में कुछ गरबर चल रही थी मैंने खुद अपनी आखों से देखा है गरबर या? जा आउ तो आउ भाई रीता रीता अजाए मत कोट रास खुँझाए अजाए अजाए आजी, आजी, इस पुरादे में, क्या से बताईू अरो भूसे लपकार का मुदे क्राईू, बताई, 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 बताई बताई युकार बताई युकार बताई युकार बताई नीना ये खत तुने लिखा था, बोल, उसे ये खत तुने लिखा था जी बेहाया ये पढ़ इस खत को वो सिर्फ तुझे ये नहीं वीता को भी अपने जाल में फांसे वुए था नहीं नहीं, नहीं, तो फिर पढ़ती क्यो नहीं पढ़, वीता की लिखाई तो पहचानती हो ना इसकी हालत नाजोख है, नर्स केस और भी सीरियस हो गया रुकी तो माँ बनने वाली क्या कहा आपने? नहीं रेता माँ बनने वाली? जी हाँ नहीं, नहीं मैं मारता लूँ उसे मैं मारता लूँ मिस्वर्मा अल्की अल्की अरे, तेरे कपड़े तो सब भीगेवे हैं तुम जले ने स्टेशन के उन्हें आया? मा बता ना, चुप क्यों है? बताउंगा मा बताउंगा कब बताएगा? आँख रिस सालत में कहां जा रहा था तू? चल, अपने घर ले चल मुझे घर? अब मेरा कोई घर नहीं है, मा मेरी नौकरी भी जाती रही आप्ट पुरिटा, क्या ये सच है? चूट है मारे, बिल्कुल चूट है और क्या जिरी चूट है, कि तू हमेशा से दपा देता रहा हमें बुड़ा मन के नोकर करता रहा हमारी जा चूप क्यों है बटा, जो आप देता, तू तो कम जाए समें सा जिर जिर का नमा काया, उसी के अबुप प्रहद आप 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 क्या हुआ बेटा, ये देवे कौन है? मेरी माँ सब्जारी जी जट अपने लवटों नहीं बुजारी जी, आप इने समा लेगा तनक चिंताना करो बेटा मैं तुम्हारे चर्णों की सबन खाके कहता हूं मा तुम्हारे सानु जे कलंग मेरे नाम पर लगाया किया है जब तक मैं वो धो ना लूँगा तुम्हारे सामने कभी नहीं आउंगा मा कभी नहीं जब साझ खकते सिंप जब साञा मारे तुम ча één ऊवे जए तुम्हार के तुम्हार तुम्हार यदाई, चुम्हार के तुम्हार जी ये, नेना, तू, यहां क्यों आया है तू? जो तो हमें आपने मुझ पर लगाई है न, तो रोसा वो इस बुजदिल की हरकत है मैं कहती हूँ, वहां निकाल आ यहां से तेखिये न, यह गुंदा जवजदा ची मुझे बाराथ से उठा के लिए क्या है गुंदा, पर देख मैं तुझे लेकर आया कहां पहचान इसा, पहचान रीटा सुन लिया आपने और आपका खयाल था का मैने आपके खांदान के इजद पर हाजाना इसके लिए आपने मेरी बुरी मा को भी जखमी किया अब बताईए जवाब दीजिए दोके बाद कौन है माई या वो बकावाज जाने जो तुझे प्रेम भरा खत लिखा मैं अपनी आखो पड़ चुकी और तुझे बढ़के धोके बाद और कौन हो सकता बुरा बनके तुने मुझे दोका रेका जवान बनके एक तरफ मीना को अपने जाल में और दूसरी तरफ उसकी बहन रीटा को है है खलत है रीटा सुना तुम्हे रीटा यह इल्जाम जो मुझे को लगा जा रहा तुम जानती कि यह जूट है इन्हें बता दो कि यह सब जूटा रीटा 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 बोलो मैंने कहो ना कि इमची जबान बंध है तुम जोन हो जाओ यहां से कभी लहें अगर यह बुस्तेली यहां से चला गया तो रीटा की जिंदगी हमेशकी तबहा हो जाएगी चाहते ही कहीं और शादी कर लेगा यह जटक मेरे तम में तम है यह रीटा को छोड़का कभी नहीं जा सकेगा अनुमाल सिंग बुलाव सब नाब को यह एक लिया तो नहीं तेरी वज़े से रीटा की क्या हालत है हाँ पुकार पुकार उसे श्यादो तेरी आवास सुनका चाहूंक उठे बुकार नहीं पुकार यहा पुकार पुकार उसे बुलाव से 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 थीडान, दैक चोड़ है ? चोड़ा ! एयाँ ? क्या। ky ना चाती हैं ? खीना... परभवाल है ? वाज कह आता है ? प joe कुछ भी है मेरा दील जता है और आप क्या है ये भी सुन लीजिए, जलाद है आप जलाद जलाद, तू ने भी मुझे जलाद काओ एक बार नहीं, हजार बार को हुए आज आप मेरी दुबार नहीं रोख सकेंगी आप क्या जाने मा बच्चों का प्यार क्या होता है हमारी माने ही इस दुनिया में सोचा था आपसे मा प्यान मिलेगा लेकिन माने ही जलाद है आप जलाद जिसने आपकी भसी जी को डूबने से बचाया सिर्फ इस भशी पर नहीं उसकी माँ बच्च्ची आपने पट्ठर बच्च्वाए वही बेखा, जिसकी माँ पर पत्थर बर्श राए, आज इस मुझ्दिल को लेकर आपके दर्वादे पर आया, क्यो, इसलिए न, कि आपकी भतीजी की जितने की बर्बाद होने से बच जाए, यह देखिए, देखिए कि उसके दूजरे ऐसाथ का मतला क्या दिया आपने, आप जलाद है आपके जलाद, जलाद, हरुआजरे न, न, सुना, मेरी वादी जी मजे जलाद के रही, जलाद, जलाद शीता देबी इसलिए दूजरे न, जलाद, जलाद जलाद, जलाद आपकी भतीजों की मां की जगए है मैं मा न मा न बनसे की जलाद मा न मैं माने मा देशिए म 一切 सान बूल जाई नेना की बातों माप कर दिजु दिज आप की बच्ची आ Bennett क्किवा कर देश यह मा की हुआ का था मैने म dynasty सान वड़ा तौल सुदीजु कि अधियी अधिए आपने माँ बनने के लिये कभी प्यार से अपनाया है उन्हें कभी इस्यनिय से नहीं से लगाया है उन्हें उन्हें कि यतीमी पर कभी यहां सुभाईए आपने माह जानता हूँ माँ वाकाशी होती ठीबी की मरीज थी मेरी मा और मर्स हमेशा चुपाया मुझसे इसलिए कि बेकारी के यालों में हुलाद परहशान ना हो ये होती है मा सीता देवी, मा ये होती है मैं क्या जानू, मा क्या होती मैं मा नहीं हूँ, मैं मुझसे आप मा है सीता देवी, मा है आप और अरत मा होती है, और आरत में ममता होती है वरला क्यों तड़प रही है इस वक्त? इधर आपकी ममता तड़प रही है अदुदर, देखिए, देखिए आपकी अनाथ पदीजिया मैना, इतने कर्ब होकर आपтоб इतने दूर क्यों है अपनी ममता को चानने का मोगार डीजिया,, आप मा है अपनी पदीजियों को अपनी प्दीजिये आप मा है, सीता देवी, मा है आप मैं मा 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 माऊ! माऊ Μ olm लाथ में! माऊ Mae, माऊ Μ अनक माँ साथ अनस लीन हो जब जब चो जो टो टूँक। यहिसे लगा लो चीशियां। यहिसे लगा लो चीशियां। ए लड़कें। मेरी दो बेटियां है। मुझे दो दामाद चाहिए चली धर, चल वब आई दो, आई दो प्यार की रोड कुई आई दो अमरे गाऊ प्यारई की रोड को बंद जाएगा काुई आई दो पाइगा आई दो मुझे बंद zapat झाल